नमस्कार दोस्तों, do you get irritated? What you can learn from your own irritation. Layered video है, हायर ऑर्डर थिंकिंग है, लंबा भी बहुत ज़्यादा नहीं कह सकता, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ है, थोड़ा हिंट देने की कोशिश करूँगा, जिनको समझ में आ जाएगा तो बता देना कि हाँ यार आ गया, तो अगर आ जाएगा तो ऐसा ऐसा बहुत और भी मसाला है, अगर नहीं आएगा तो मैं कहूँगा नहीं यार नहीं बात समझा पाया, I failed. ठीक है। Every time you get irritated, which we all do at some point of time in the day और the month और any time, at anything, remember this thing, it is not that thing which is irritating us, it is something about us which is irritating. And ये irritation is very good to do introspection, because हम जब भी किसी चीज़ से इरिटेट होते हैं उसकी एक बैक स्टोरी है, वो इतनी जल्दी इरिटेशन नहीं आता। यार ये जैसे बात करता है ना Irritated, अरे तू Irritated फील हो रहा है, कोई और नहीं हो रहा, तो क्या रीज़न है? It has to be something in your childhood और पास्ट और समवेयर। Do that introspection. कई लोग बहुत ही ब्लंटली बात करते हैं, जैसे I feel I am also one of them, ठीक है, एंड सीधा मुंह पे ऐसे यही है। कई लोगों को बड़ा इरिटेटिंग लगता है because they themselves can not ever speak like that, क्योंकि वो अपने इतने दिमाग की दही करते हैं उसको डिप्लोमेटिक वे में डालने के लिए, प्यार से डालने के लिए, शुगर कोट करने के लिए। ये उनको ऐसा लगता है how can somebody be like this and get away, ओहो this is like uncouth और बैड और रूड और something like that. Even to an extent, जैसे मैं वीडियोस बनाता हूँ, कभी ये यूट्यूबर ने ऐसे बोल दिया, मेरे अगेंस्ट भी बनाते हैं लोग, ठीक है, मैं भी किसी के बनाता हूँ, तो मुझे कोई परहेज नहीं है कि भी किसी ने कुछ बोल दिया तो हम भी बोल देंगे, डेमोक्रेसी है। जब प्रधानमंत्री के भी खिलाफ लोग बोलते हैं, सिस्टम के खिलाफ बोलते हैं, बोलते हैं डेमोक्रेसी गवर्नमेंट है, कोई बोल, पर आप ही के सब्सक्राइबर को, आप ही के एक देखने वाले को आप ऐसे मत बोला करो किसी को, आप किसी को ऐसे बुरा, आप अपना करो। क्यों भाई ऐसा क्यों? क्योंकि it is something, because this thing is irritating na, as a subscriber it is irritating to you. Oh, don't talk bad about others. It is irritating because you, maybe you cannot stand up to somebody, you can't face confrontation, maybe you are a, a, a pleasing personality to everybody, you don't like, uh, to stand up and, uh, be in an awkward situation. Do this introspection. It's a learning. This video is a learning. अगर आपको ये वाली बात सुन के भी इरिटेशन हो रही है तो सोचो क्यों हो रही है, सोचो अपनी लाइफ में, सोचो क्यों हो रही है, what is that reason. कोई भी आदमी, कोई आदमी अगर अपना सपोज कुछ अपना खुशी दिखा रहा है, ठीक है, एंड आपको इरिटेशन हो रही है, वो दिखा रहा है, दिखाने तो नहीं, आपको सबको तो नहीं हो रही, कोई ज़्यादा ठीक है, आपको हो रही है, तो क्या चीज़ है जिसको, जिसकी वजह से आपको हो रही है? एनालाइज करो। आपकी लाइफ में खुशी नहीं है, ऐसा कुछ दिखाने लायक नहीं है, या आपका नहीं दिखानी क्यों चाहिए, चुप रहना चाहिए। जब भी आपके बिलीफ सिस्टम पे अटैक होगा आपको इरिटेशन होगी। जो भी आपका इकोसिस्टम जिसमें आप पैदा हुए थे उसका थॉट प्रोसेस जैसा होगा उसमें आपको इरिटेशन होगी। एंड ये बहुत ज़रूरी है for people who are going up in their lives, जो बॉसेस बन रहे हैं, जो हायर पोजीशंस पे जा रहे हैं। रीज़न इसका ये कि you will get irritated by lot of things in life, but you have, you can't control even all those things happening to you, but you feel कि यार ये मेरे अंदर क्या है। इस कंट्री को छोड़ के फॉरेन कंट्री जाने वाले बहुत लोग हैं क्योंकि कहते हैं हम तो Irritated हैं यहाँ की करप्शन से। करप्शन से आप Irritated नहीं हो, there is something in you for, for which you are irritated. You have to do that because इस कंट्री में अगर सब लोग यहाँ की धूल मिट्टी पोल्यूशन करप्शन इनएफिशिएंसी रोड में गड्ढा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं लैक ऑफ दिस दैट ये सब Irritated होते तो भाई इतनी महंगी टिकट नहीं है बाहर देशों की, सब चले जाते, रह रहे हैं बहुत लोग क्योंकि बहुत लोग नहीं है Irritated. एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ मैं। So whatever is there which is like for you, you have to do introspection. Every time anything irritates you, get into yourself, why this thing is irritating me. Like for example, कुछ अच्छी चीज़ भी हो सकती है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूँ, आप हर जगह टाइम पे पहुंचना चाहते हैं, हर जगह टाइम की आपको रिस्पेक्ट है, दूसरों के टाइम की रिस्पेक्ट है। तो कोई इंसान जिसको आपसे मिलना था वो लेट आया और आपको पंद्रह मिनट वेट कराया तो आपको इरिटेशन होगा, जायज़ की बात है, जायज़ सी बात है। तो अब आप इसमें देखेंगे कि यार इसका लेट आना मुझे इरिटेट कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि इसलिए कर रहा है क्योंकि आपने जो सिस्टम बनाया हुआ है, अब ये सही सिस्टम है, इसको मैं नहीं खराब बोल रहा, पर एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ कि आपका सिस्टम है कि you should respect times and here the conflicting thing is coming. So whatever happens is like, I will again summarise and finish it and not make it long. Whenever that irritation happens, whatever is happening here which is causing irritation in you, this is you, there is a conflict of your ecosystem ka upbringing and thought process. Have a check. Sometimes, like I gave you the example, it will be right कि irritation happened, I did introspection and realized कि यार actually मैं टाइम का पाबंद हूँ, ये बेवकूफ़ हैं, पर टाइम का पाबंद होना तो is a universal thing, is a good thing. तो I think it is coming, तो I will keep this thing with me. But sometimes layered होता है, समटाइम्स इरिटेशन ऐसे आ रही है कि कोई आदमी स्टेज पे जाके गाता है, पब्लिसिटी गैदर कर रहा है, अटेंशन गैदर कर रहा है, आपको चिढ़ मच रही है।
इरिटे-, चिढ़ मतलब इरिटेशन है, चिढ़, आपको चिढ़ मच रही है तो क्यों मच रही है इस बात में? अब इसमें ऐसा आपके अंदर क्या है जिसको आप बोल सकते हो अच्छा है एंड ये मचना जा-, जायज़ है? Because maybe you are not able to reach that place, maybe you don't want to reach, you do that introspection, maybe you don't want to reach, but then when you don't want to reach, it is you who don't want to do that, that person is not you. So irritation has to go. So what happens, I'll tell you, इसकी स्टोरी आप चलाता हूँ आगे। जैसे जैसे आप इसका इंट्रोस्पेक्शन करेंगे तब आपकी लाइफ में इरिटेशन होनी बंद हो जाएगी, because you will realize the source of irritation and 99% it will lie with you only. It will not have a very happy closure like the one example I gave where somebody came late on, uh, to you and you could get away by saying, oh, मैं तो टाइम का पाबंद हूँ. That story will be 1%. That positive story will be 1%. 99% there will be some layered complicated issue with you which you only have to realize and solve. The very important thing in life is the moment we start realizing कि भैया मेरा belief system, thought process, सोच, इसमें भी खोट हो सकती है। जस्ट बिकॉज मेरे पापा मम्मी ने मुझे ये सिखाया, जस्ट बिकॉज मेरी कम्युनिटी में चलता है, जस्ट बिकॉज मेरे देश में ये चलता है, जस्ट बिकॉज 100,000 लोगों को मैंने करते देखा है, doesn't confirm that it is right, because it's a black swan event happening, because this guy, this girl or this event has you know changed. Black swan event Google कर लेना क्या अंग्रेजी हिंदी मीनिंग होता है उसका। कई बार कुछ और याद नहीं आता आपको तो आप बोल देते हो जो भी आपने समझा पड़ा है, ठीक है। तो ये आपकी लाइफ में ऐसा इवेंट हो रहा है, अब आपको ये इवेंट चेंज करके जाना चाहिए। Every time you get irritated, for example you are getting irritated in traffic, तो when you are getting irritated in traffic you feel time is getting wasted. Okay, now go back, how many other places you waste your time, maybe by watching IPL, Netflix, time on phone. तो वो तो रिलैक्स एटमॉस्फेयर में, ये किच-किच के अंदर है, टाइम वेस्ट हो रहा है, तो can I, irritation is happening because I am not able to achieve that much. Why? Because I am stuck every day, I have to travel 1 hour. What about keeping a driver for 14,000 rupees so that I can do this much and I can relax, listen to music, attend calls, answer emails, answer WhatsApps and make use of my time. If I will save 28 hours in driving and I will give, uh, 14,000, it is 500 rupees an hour. Can I earn more than 500 rupees an hour if I... ये आप इस लेवल पे चले जाओगे थॉट प्रोसेस पे। एज अ कंसल्टेंट बता रहा हूँ मैं आप लोग को, कंसल्टेंट ही बना रहा हूँ। मेरे हर वीडियो का आने वाले टाइम में अब सिर्फ एक पर्पज़ है, नॉट ओनली आपको clarity देना, आपको इतनी clarity देना कि आप इस clarity से खुद एक अच्छे कंसल्टेंट बन सकते हैं जो मेरी चैनल को फॉलो कर रहे हैं। I was very pleasantly surprise by some 23 year old, he gave me a small video where he said उन्होंने नोट्स बना रखे हैं मेरे सारे वीडियोज़ के।
ठीक है, I will like to <laughs> be, I am very very you know flattered by that. उसने पूरे नोट्स बना रखे हैं, इस सीरीज़ उस सीरीज़, ये टेक अवे वो take away that take away, and I was like यार वेरी नाइस। ठीक है, तो there are people who are doing it because her video में किसी किसी से लिंक्ड है, सारे डॉट्स हैं। ठीक है, तो next time whenever you feel irritated, any person irritates you, just see that what is in you that he or she is triggering, and that trigger is coming from where, what has happened. And there will come a time, and I am not joking because I reached that state, state long ago, that you will stop getting <laughs> irritated, because whatever others are doing, they are triggering something in you. If everything in yourself is sorted out, then nothing can be triggered. Since nothing can be triggered, you are आराम से लाइफ में। चेहरे से पता चल जाता है कौन कितना Irritated रहता है। So when I say I sorted out, I know this phenomena, तो that means कि mostly it is sorted out, it is not happening कि मैं कभी Irritated नहीं होऊंगा, मैं भी हो जाऊंगा, लेकिन मुझे पता है जब मैं हो रहा हूँ तो कहाँ से it is coming and I try to correct it. So most of the time it goes आराम से। येस देर आर टाइम्स जब होता है, but the moment it happens now, अब आपकी लाइफ में जैसे ये ज्ञान आपको पता चल गया, every time that irritation will happen. गर्मी है, बस है, बस छूट गई, बॉस ने कुछ कहा, कहीं भी इरिटेशन हो रही है, गो की क्यों हो रही है, एक्चुअल रीज़न क्या है? एक्चुअल रीज़न ये होगा कि आपकी लाइबिलिटीज़ हैं, पैसा चाहिए आपको, किसी को भुगतना पड़ रहा है। आस्क that कि किसी ने आपको लेट काम करने के लिए बोला, इरिटेशन हुई, क्यों, क्या करना था आपको, तो यहाँ क्यों कर रहे हो, क्योंकि ये चाहिए, ये अगर बैंक में हो तो इसका नहीं करना पड़े, तो आपको यूँ पता चलने लग जाएगा कि मुझे करना क्या है लाइफ में। और लाइफ में एक बार जब पता चल जाए ना करना क्या, क्या है, तो करना कैसे है इज़ नॉट डिफिकल्ट, और करना इज़ ऑल्सो नॉट डिफिकल्ट। पता तो चल जाए करना क्या है। सारी जनता 99% घूम रही करना क्या है, करना कैसे, इसलिए घूम रही है। I hope these videos give you clarity and don't confuse you. Please, uh, comment section में लिखना कैसा लगा आप लोगों को। Thank you very much.